विडियो को इंट तक देखेगा तो चलिए शुरू करें अगर इस डॉग ब्रीट के औरिजिन की बात करें तो बेलजिन मेलनॉई बेसिकली बेलजियम की डॉग ब्रीड है जो के बेलजियम में ही डॉग की गई थी इस डॉग ब्रीट को शीप को हर्ट करने के लिए यूज किया जाता था और इसकी परफॉर्मन्स देखने के बाद वहाँ के लोगों ने ये डिसाइड किया कि इस डॉग ब्रीट को पुलीस में और मिलिटरी में यूज किया जाए तब से लेके अब तक Belgian-Melanoy, आरमी की डॉग ब्रीट में सबसे जादा यूज की जाने वाली डॉग ब्रीट की लिस्ट में नमबर वन पर रएंग करती है इस डॉग ब्रीट को डिवेलब करने के लिए जिन दो डॉग ब्रीट का यूज किया गया था that was Dutch Shepherd and German Shepherd Belgian Melanoy एक large size की dog breed है जिसकी average height 22-24 inches tall और इसका जो weight है that can be around 25-35 kg This dog breed is highly intelligent and they just love to focus on their work इस dog breed को distractions बिल्कुल पसंद नहीं होती इनको सिर्फ अपने काम से मतलब होता है कि जो भी task इनको दिया गया है वो जल्द से जल्द पूरा होना चाहिए Belgian Melanoy's are very good with their families लेकिन इनको रखने के लिए एक experienced dog owner की जरूरत होती है जो के बहुत confident हो First time dog owners के लिए dog breed बिल्कुल भी नहीं है because they are super active और इनको रखना easy नहीं होता as compared to other dog breeds Belgian Melanoy बहुत hyper active होते हैं और इनको daily high amount की exercise required होती है आपको इनको दिन में कमस कम एक घंडे की exercise देना बहुत जरूरी है otherwise Belgian Melanoy frustrate हो जाता है क्योंकि इस dog breed को काम करने की बहुत ज़ादा आदत होती है काफी लोग इस dog breed को German Shepherd के साथ compare करते हैं but let me clear you that Belgian Melanoy German Shepherd से बहुत ज़ादा strong होते हैं बहुत ज़ादा fast होते है so please keep this in your mind मज़े की बात ये है कि आर्मी के अंदर बहुत सी dog breeds का use किया जाता है लेकिन Belgian Melanoy एक ऐसी dog breed है जिसको आर्मी वार पे भी अपने साथ लेके जाती है और बहुत ज़ादा critical missions के अंदर भी Belgian Melanoy आर्मी के साथ होता है so now you can imagine how strong and how intelligent they are अगर इस dog breed के barking level की बात करें तो Belgian Melanoy तभी बाग करता है जब necessary होता है बिलावजा बाग नहीं करता अगर इसके drool amount की बात करें तो ये drool बहुत कम करता है as compared to other dog breeds इस dog breed को train करना super easy होता है Belgian Melanoy बहुत जल्दी train हो जाते हैं और इनका दिमाग बहुत तेज होता है as compared to other dog breeds इनको groom करना बहुत easy होता है they are very easy to groom ये rough and tough होते हैं और किसी भी type का weather easily tolerate कर सकते हैं बहुत सर्दी को भी बरदाश कर सकते हैं और बहुत गर्मी को भी easily बरदाश कर सकते हैं Belgian Melanoy की loyalty tendencies बहुत high होती हैं this is the reason they are used by the military ये dog breed कभी भी अपने उन और का साथ नहीं छोड़ती भले कितनी भी tough situation हो Belgian Melanoy एक short coat की dog breed है जो के seasonally shade करता है अगर इस dog breed के colors की बात करें तो ये काफी different colors में पाय जाती है like brown, chocolate, liver, red and fawn अगर इस dog breed के color pattern की बात करें तो Belgian Melanoy एक ही pattern में पाया जाता है and that is sable अब बात करते हैं इस dog breed के cost की तो India के अंदर ये dog breed easily available है और वहाँ पे ये dog breed easily आपको मिल सकती है 30,000 से लेके 40,000 तक whereas Pakistan के अंदर ये dog breed थोड़ी सी rare है तो इस dog breed की जो cost है that is around 40,000 to 80,000 so guys यही थी आज की video I hope आपको video अच्छी लगी हो अच्छी लगी हो तो like कर देना, subscribe कर देना और bell icon को दबा देना ताके हर आने वारी video आपको मिलती रहे और comments में ज़रूर बताएगा if there is anything missing, love you all